अब आपका स्वागत है आज की वीडियो में हम इस तरह के और गनाजर बनाएंगे वह विल्कुल फ्री जीरो कोश्ट में घर पे पड़े विकार चीजों से इसे बनाना बहुत ही आसान है इस तरह के और गनाजर जब मार्कर से लाते हैं तो वह काफी महिंगे मिलती है और जल इसे आप अपने angels के बढ़ी और चोटी वह बना सकते हैं तो चलिए से मुराना सुरू करते हैं यसे बनाने के लिए मैंने पुरानी लीन की सबसी पहले हम पैंड को इस तरह से सेट कर लेना है और यहां से हम कट कर देंगे आ पिसे अपने साइफ के इससाब से बढ़ी चोटी भी बना सकते हैं और नीची की जो मोरियां है उसकी सिलाइ भी मखोल देंगे ताकि इसकी लेंठ बढ़ी हो चाहिए ट कर देंगे तो छोटी हो जाएगी और साइट की सिलाई हमें इस तरह से खोल लेंगे और इसे सीधा कर लेंगे दूसरे कर लेंगे कि और हम इस तरह से जॉइंट कर लेना है तो हम रहला सा पीस बन वंगया है उसलाई लेंगे सिलाए लग गई है और स्कृश्व कर लेंगे सिद्क इसक यह इसे लाइगे सबसे बंढा सकते हैं यहां से एज शक्ती सिंच यह यह हैं से अठाइस इंच है है कि इस तरह से फोल्ड़ करें रिवन मिलाते हुए और 一ल और फोल्ड खरेंगे तो यह हमारा चार फोल्ड में हो गया और यहां पर एक दोन लगा लिएंगे ताकि इधर मुदना घस पे और यहां से वह हम साथ इंच पे निसान लगाएंगे और यहां से भी साथ इंच पे निसान लगाएंगे और इसका एक बॉक्स बना लेंगे तो इस तरह से मिलाते हुए इसका बॉक्स बना लेंगे और इसे कट कर देंगे तो यह देखिए कट हो गया है और यह हमारा एक पीस रेडी हो गया चावल गयों की प्लास्टिक की बोरी का यह जो हमने पैंट वाला पीस रेडी किया था उसके उपर हमें इस तरह से रखना है यह सीधा वाला हिसा है और यह जो चावल गयों की बोरी वाला है इसे हमें इस त तरफ रखना है और इसरे इस तरह से पिल लगा के स्यट कर लेना है और इसे पर यह निवाच यह इसे कट कर लेंगे तुर घ्रच थे क्नारे में यहां से दे Φोड़ा vive खूला रखना है और बाकर करेंने जाए निर्टार बाकि मठटवी जाएम के सिर्णाय लगा के रेडी कर लेना है तो यह देखे सिलाई लग गई है और इसमें जो एक्स्ट्रा फैवरिक है उसे कट कर देंगे यह देखे पैंट वाला हिस्सा हमने सीधा रखा था और चावल गयों की जो बोरी है जो वाइट वाला पॉर्सन नों से नीचे की तरफ रखा था प्रेंट व प्रेंट वाला हिस्सा है प्लास्टिक की बोरी का वह अंदर की तरफ चला जाएगा वह अंदर हो जाएगा उल्टा की तरफ है तो वह अंदर की तरफ चला जाएगा और इससे इस तरह से कॉर्णर को निकालते हुए सीधा कर लेंगे और यहां से जो खुला हुआ है वहां स इसा प्लास्टिक का बोरी का ऊपर की तरफ आ गया है और यह देखिए कॉर्णनर से जो पीस बजा था उसे मैंने ज्वाइन करके बड़ा पीस बना लिया है इसे इस तरह से कट कर लेंगे इसका हैंडल बना लेंगे कि इसके उपर से सिला का लेने तो यह देखिए हमारा हैंडल बन के रेडी होगए आप हम इसे handle attach करेंगे इसमें तो हमें इसतरह से मेज़र कर लेना है अगर तो हम इसका कम बाली है तो हम इसका हम कर लेंगे कर लेंगे वगा आश्रसाल करने के बादह में यहान से निसाल लगाना है दोनों साइड में सेंटर मार्ग से रखते हुए ठी इंच और त्रींच पर तीन तीन इंच पर निसाल लगाना है यहां से हम हेंडल को अटेज्च करेंगे कि प्ल लगा के पहले सेट कर लेंगे उसके उपर से Sakya लगांगे सेमें उसीच तरह से हमें दूसरे साइड भी हैंडल अटेच लेना तो यह देखिए हमारा हैंडल अटेच हो गया है और आप हम इस तरह से कॉर्णर से मिलाते हुए पहले पिल लगा लेंगे फिर उसके बाद इसके उपर से सिलाई लगा लेंगे इस तरह से दूसरे साइड भी पिल लगा के सेट कर लेंगे बाकी सारे किनारों को भी इस तरह से मिला लेंगे कॉर्णर्स को मिलाते हुए इस तरह से कॉर्णर्स को मिलाएंगे और पिल लगा के सेट कर लेंगे फिर उसके बाद सभी के ऊपर से सिलाई लगा लेंगे तो यह तो यहां से यह एक इन्च Iya पूंड़ में किको निकालते हूए सीधा करेंगे इसके एकृनरी को सिथा से निकाल लेंगे और शिद्रा खरलेंगे तो यहां से सीधा हो गया है और एक जगा पर हम निसान लगा लेंगे और इसके किनारे का हम मेजर कर लेंगे चारों साइड के राउंड का मेजर कर लेंगे तो यहां से यह देखिए यह साथ इंच आ तो इससे कोई भी आपका पर ले सकते हैं वेचित हो गई पुरानी फाइबिक आप ले सकते हैं इसका फ्लैप बनाने के लिए कि मैंने पुरानी सारी का यूज किया है यह देखिए दो लेर में है इसमें हम इसका बनाएंगे तो यहां से हम एक सेट इंच लेंगे यहां से एक सेट इंच लेंगे और यहां से हम तेरा इंच लेंगे और अब क्या करेंगे कि यहां से इस तरह से रखेंगे दो लियर में और यहां से दो इंच पर निसाल लगाएंगे और इसको यहां से हमें यहां से यहां से यहां तक सिलना है और उपर नहीं तीलना तो यहां दीखे-णिद यहां पर निृचल लगा लेना है तुर्ड के दिखे दो फिर टक्र Arabs आ, रहा था और हमने इस तरह से इसके ऊपर से लगाना है कि तो यह देखें के सिलाइं लग गई है यह हमारे ढोरी लगाने के लिए बन गया है और इससे तरह से हम पहले हाफ इंच चाहँ फोल्ड करते हुए इसके ओपर से पूरे में सिलाइं लगा लेंगे लगवग यह डेरीज का यह फोल्ड हो गया इस तरह से हमें किनारे पर लॉक करके सिलाई लगा लेना है तो यह देखिए हमारे फ्लैप के लिए डोरी वाला बनके तयार हो गया है और हम इसे अटैज करेंगे में पीस में तो यह देखिए यह जो सीधा वाला हिस्सा है अंदर की तरफ को है यह देखिए हमारा सीधा है और यह उल्टा है तो हमें इस तरह से पहना देंगे अंदर की तरफ कर देंगे और इसको इस तरह से मिलाते हुए जो अंदर वाला हिस्सा है उसे मिलाते हुए इस तरह से पहले पील लगा के सेट कर लेंगे तो हमें सीधा उल्टा देख लेना है उल्टा वाला हिस्सा अंदर की तरप को रहेगा तो यह जो सीधा है उसे हमें मिलाना है कि इस तरह से मिलाते जाएंगे और पिल लगा के सेट कर लेंगे और हैंडल को अंदर की तरप को रखेंगे और इसके उपर से सिलाय लगा लेंगे यह देखिए सिलाय लग गई है और अब हम इसे इस तरह से अंदर की तरप को कर लेंगे फ्लैप और फिर इसके ऊपर से सिलाय लगाएंगे और हैंडल को ऊपर की तरप को करते हुए इसके किन पर किनारे पर फिलाएं लगा लेंगे इस तरह से मरा पाइप जासा बन जाएगा तो यह देखिऊ लगके रेडी हो गई है और लेकिए अंधर से भी यह तैसे काफी अच्छी से फिनिस हो गई है और यह अब क्या करेंगे इसके corner पर हमें इस तरह से पकड़ते हुए एक सिलाई लगा लेंगे ताकि किनारे अच्छे से फिनिस हो जाए और देखने में इस तरह से वह काफी अच्छे लगती है तो यह देखिए सिलाई लग गई है चारो कॉर्नर्स पर तो यह देखिए हमारा अर्गनाजर बनके रेडी हो गया है और अब हमने जो डोरी वाला बनाया था तो इसके लिए हम डोरी बनाएंगे तो इस तरह से रेडी में ट्रॉजर वागारा में जो डोरी आती है उसका भी आप यूज कर सकते हैं और नहीं तो आप फ इसे हम इस तरह से फोल कर लेंगे और इसके ऊपर से सिलाय लगा लेंगे तो यह हमारी डोरी बनके रेडी हो जाएगी तो यह देखिए हमारी डोरी बनके रेडी हो गई है आप इसे हम लगाएंगे तो इस तरह से आप पिल ले लें कोई भी पिल ले सकते हैं और इसे हम जो लोक हो जाएगा खुले नहीं और या देख्येज के लिए हमें सेम में जर मेंके कार्डबोर्ड करना है कार्डबोर्ड लगाने सेबब्सक्राइब कंडर खाइसिंग आच्छी होती है और यह इस टिफ रता है मेतलि से इसमें आपको appliance रख्के DCCA देखाती हो किने सारे Lloss आगया आप इसमें सर्दीयों के कप्री भी रख सकते हैं कंहीं किम्भल बगार्दी रख सकते हैं तो यह देख्य किकिने सारी इसमें रखे हुए क्लॉस को रखने के बाद इसका जो फ्लैप है हमें से इस तरह से पैक्ट कर लेंगे इस तरह से डोडी को जब खीचेंगे तो यह अच्छे तरह से बंद हो जाएगा और इससे हमारे क्लॉस गंदे भी नहीं होंगे आप इस अर्गनाजर को अलमीरा में भी अर्जस्ट कर सकते हैं या पीर रख सकते हैं तो कितने आसाने से हमने यह पुराने प्रैंट से और डरे चावल खहन की बोरी से और पूराने साढ़ी से एंगिनाजर बनाके बिघ्र लिए तो कि अपको मेरा यी वीदियो कैसा लगा कमेंट करके जबूँपताईगा अगर आपको मेरे वीडिय लगी है थोड़ी सी भी यूजफूल लगी है तो प्लीज इसे लाइक कीजिए जारा साधा सेर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद